Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study. Practice set number 387 पर आ जाइए UPPCS के लिए। फोकस करेंगे इसमें हम हिस्ट्री के प्रश्नों पर, हिस्ट्री में भी Modern History के प्रश्नों पर, ठीक है। कम से कम 20 से 25 टेस्ट हो गए, लेकिन Modern History का कोई भी टेस्ट नहीं आया, हिस्ट्री का कोई भी टेस्ट नहीं आया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक टेस्ट हिस्ट्री का भी रखेंगे हर दिन। चलिए तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। खुदीराम बोस को निम्नलिखित में से किसकी हत्या के प्रयास में 11 अगस्त 1908 को मुजफ्फरपुर बिहार में फांसी दी गई थी? Clement Attlee, Kingsford, Michael O'Dwyer या जनरल डायर? बताइए। 11 अगस्त 1908 को बिहार के मुजफ्फरपुर में फांसी दी गई थी खुदीराम बोस को किंग्सफोर्ड की हत्या के प्रयास में। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो खुदीराम बोस को किंग्सफोर्ड की हत्या के प्रयास में 11 अगस्त 1908 में मुजफ्फरपुर बिहार में फांसी दी गई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। ये काकोरी कांड के आरोपी थे। इसके अतिरिक्त सॉन्डर्स हत्याकांड में भी लिप्त थे ये। इनमें से किसी एक की बात हो रही है। ये कभी भी अंग्रेजों के पकड़ में नहीं आए, लेकिन 27 फरवरी 1931 को अंग्रेजों के साथ मुठभेड़ करते हुए इन्होंने अंतिम गोली खुद को ही मारकर शहीद हो गए। ये निम्नलिखित में से कौन थे? इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में। क्या नाम है इनका? Chandrashekhar Azad, option number C. तो अशफाक उल्ला खां, ऑप्शन में उसकी बात करें तो अशफाक उल्ला खां को काकोरी षड्यंत्र के आरोप में 19 दिसंबर 1927 को फैजाबाद जेल में फांसी दी गई थी, ठीक है। चंद्रशेखर आज़ाद काकोरी कांड के आरोपी थे। इसके अतिरिक्त सॉन्डर्स हत्याकांड में भी लिप्त थे वो। वे कभी भी अंग्रेजों के पकड़ में नहीं आए, लेकिन 27 फरवरी 1931 को अंग्रेजों के साथ मुठभेड़ करते हुए इन्होंने अंतिम गोली खुद को ही मार ली और शहीद हो गए उत्तर प्रदेश इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में। देखिए भगत सिंह की बात करें तो भगत सिंह को असेंबली बम कांड में 23 मार्च 1931 को राजगुरु और सुखदेव के साथ फांसी दी गई थी, ठीक है। सुखदेव, राजगुरु और भगत सिंह को फांसी दी गई थी 23 मार्च 1931 को, याद रखना। अनुशीलन समिति बंगाल में क्रांतिकारियों का प्रथम गुप्त संगठन था। इसका गठन कब हुआ था बताइए। अनुशीलन समिति 1902 में। 1907 में क्या हुआ था? कांग्रेस गरम और नरद, नरम दल में विभाजित हो गई थी। 1916 में एक हो गए थे दोनों। 1916 का लखनऊ अधिवेशन अध्यक्षता किसने की थी? आर सी मजुमदार ने। 1929 में भी कुछ हुआ था। 1929 का लाहौर अधिवेशन जवाहरलाल नेहरू ने अध्यक्षता की और पूर्ण स्वराज्य की मांग का प्रस्ताव रखा गया पहली बार। तो देखिए अनुशीलन समिति बंगाल में क्रांतिकारियों का प्रथम गुप्त संगठन था, जिसका गठन 1902 में हुआ था। जतीन्द्र नाथ बनर्जी एवं बारिंद्र कुमार घोष कलकत्ता की अनुशीलन समिति के सदस्य थे। मिदनापुर में अनुशीलन समिति की स्थापना की थी ज्ञानेंद्र नाथ बसु ने और कलकत्ता में इसका गठन किया था पी मित्रा ने। बंगाल में क्रांतिकारी आंदोलन की शुरुआत जो है भद्रलोक समाज से हुई थी। ठीक है, बंगाल में चल रहा था ना सब कुछ ये, तो बंगाल में क्रांतिकारी आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? भद्रलोक समाज से। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सी पत्रिका क्रांतिकारी गतिविधियों से संबंधित नहीं है? संध्या काल युगांतर अमृत बाजार पत्रिका क्रांतिकारी गतिविधियों से संबंधित है। संध्या क्रांतिकारी गतिविधियों से संबंधित है। काल युगांतर, लेकिन अमृत बाजार पत्रिका नहीं है। तो अमृत बाजार पत्रिका की शुरुआत अठारह सौ अड़सठ में बंगला में साहिब साप्ताहिक पत्रिका के रूप में शिशिर कुमार घोष द्वारा की गई थी बंगला भाषा में। ठीक है, इस पत्रिका ने राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो क्रांतिकारी गतिविधियों से संबंधित नहीं थी ये पत्रिका। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन रामोसी कृषक दल का नेता था जिसने महाराष्ट्र में सशस्त्र विद्रोह के जरिए देश से अंग्रेजों को खदेड़ने की योजना बनाई? कौन था रामोसी कृषक दल का नेता, बताइए। बी डी सावरकर नहीं, राजा राम मोहन राय नहीं, भगत जवाहरमल नहीं, Vasudev Balwant Phadke, option number B. तो 1879 में रामोसी कृषक दल के द्वारा क्रांतिकारी गतिविधियों की शुरुआत महाराष्ट्र में की गई। वसुदेव बलवंत फड़के रामोसी कृषक दल के नेता थे, जिन्होंने महाराष्ट्र में सशस्त्र विद्रोह के जरिए देश से अंग्रेजों को खदेड़ने की योजना बनाई। ठीक है, 1918 की विद्रोह समिति की रिपोर्ट के अनुसार भारत में क्रांतिकारी आतंकवाद का प्रारंभ सबसे पहले महाराष्ट्र में ही हुआ था। ठीक है, ये क्या एक्स्ट्रा छप गया। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। विनायक दामोदर सावरकर ने 1904 में निम्नलिखित में से किसकी स्थापना की थी? विनायक दामोदर सावरकर यानी वी डी सावर के नाम से, सावरकर के नाम से जिनको जाना जाता है Modern History में। आज़ाद भारत नहीं है, अमर भारत नहीं है, जीवंत भारत नहीं है, अभिनव भारत कॉम्पिटिटिव एग्जाम का फेवरेट है, ये संगठन बहुत पूछते हैं इसको, विनायक दामोदर सावरकर। ठीक है, तो सीधा सीधा याद रखिए ऑप्शन नंबर सी। भारत स्वशासन समिति की स्थापना किसने की थी? इंपॉर्टेंट है।
Shyamji Krishna Varma, option number B. तो भारत स्वशासन समिति की स्थापना सन 1905 में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने लंदन में की थी, ठीक है। भारत स्वशासन संस्था ने लंदन से एक समाचार पत्र सोशियोलॉजिकल का प्रकाशन भी किया था, ठीक है, प्रकाशन प्रारंभ किया था। देखिए, जो भारत स्वशासन समिति है उसको इंडिया हाउस के नाम से भी जाना जाता था। श्यामजी कृष्ण वर्मा के पेरिस जाने के बाद विनायक दामोदर सावरकर ने इसका कार्यभार संभाला और यहीं से सावरकर ने अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम नामक प्रसिद्ध पुस्तक लिखी, ठीक है। तो 1857 स्वतंत्रता संग्राम पुस्तक किसने लिखी है? बी डी सावरकर ने, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित क्रांतिकारी गतिविधियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। दो तीन स्टेटमेंट है, बताना कि कौन सा करेक्ट होगा। पहला स्टेटमेंट है, लाला हरदयाल ने संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में क्रांतिकारी आंदोलन का नेतृत्व संभाला। लाला हरदयाल ने सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी की स्थापना की थी। और तीसरा स्टेटमेंट है, गदर दल ने अठारह सौ सत्तावन की स्मृति में गदर नामक साप्ताहिक पत्रिका का प्रकाशन प्रारंभ किया। बिल्कुल, गदर गदर दल ने अठारह सौ सत्तावन की स्मृति में गदर नामक साप्ताहिक पत्रिका का प्रकाशन किया। तीसरा करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है और पहला भी करेक्ट है। ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, डी है इसका। तो देखिए, लाला हरदयाल ने संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में क्रांतिकारी आंदोलन को दिशा दी और 15 जुलाई 1913 में लाला हरदयाल ने सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी की स्थापना की थी। गदर पार्टी के संस्थापक याद रखना, संस्थापक अध्यक्ष सोहन सिंह भाकना थे, जबकि लाला हरदयाल जो थे ना वो सह संस्थापक थे। गदर पार्टी द्वारा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की स्मृति में गदर नामक साप्ताहिक पत्र निकाला गया और यह पत्र उर्दू सहित पंजाबी, अंग्रेजी, मराठी और पश्तो में प्रकाशित होता था। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। भारतीय विधि आयोग 1927 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? देखिए, इस आयोग का अध्यक्ष लॉर्ड बर्कनहेड था। इस आयोग के सभी सदस्य अंग्रेज थे। मोहम्मद अली जिन्ना ने इस आयोग का विरोध किया था और आयोग का एक सदस्य क्लीमेंट एटली था। देखिए, अगर भारतीय विधिक आयोग आ जाए ना 1927, तो इसको जो है साइमन कमीशन भी कहा जाता है, याद रखना। तो ये वाला करेक्ट हो जाएगा, सभी सदस्य अंग्रेज थे, कोई भी भारतीय नहीं था इसमें। इस आयोग का अध्यक्ष सर जॉन साइमन था, लॉर्ड बर्कनहेड नहीं था। मोहम्मद अली जिन्ना ने इस आयोग का विरोध किया था। साइमन कमीशन का विरोध कांग्रेस ने भी किया था, ठीक है, मुस्लिम लीग ने भी किया था।
लिबरल पार्टी ने भी किया था। आयोग का एक सदस्य क्लीमेंट एटली था, करेक्ट है ये डी। तो गलत ढूंढना अपने को, ये दूसरा वाला गलत, हाँ पहला वाला गलत है। सर जॉन साइमन अध्यक्ष थे इसके। तो भारतीय विधिक आयोग का अध्यक्ष सर जॉन साइमन था, ठीक है। देखिए लॉर्ड बर्कनहेड जो था ना, वो तत्कालीन कंजर्वेटिव पार्टी का सेक्रेटरी ऑफ स्टेट था, जिसका मानना था कि भारत के लोग संवैधानिक सुधारों हेतु एक सुनिश्चित योजना बनाने में सक्षम हैं। देखिए भारतीय विधिक आयोग ही आगे चलकर साइमन कमीशन के नाम से जाना गया, जिसके अन्य सभी छह सदस्यों में से एक क्लीमेंट एटली भी था, जिसके प्रधानमंत्रित्व काल में सन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को आज़ादी मिली थी। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। जब साइमन कमीशन तीन फरवरी 1928 को बम्बई पहुंचा तो भारत में इसका तीव्र विरोध किया गया। निम्नलिखित में से किन संस्थाओं या संगठनों ने साइमन कमीशन का तीखे स्वर में विरोध किया था? कांग्रेस, हिंदू महासभा, मुस्लिम लीग, बताइए। साइमन कमीशन का विरोध किस किस ने किया था? कांग्रेस ने भी किया था, हिंदू महासभा ने भी नहीं किया, हिंदू महासभा ने भी किया था और मुस्लिम लीग ने भी किया था, सभी ने किया था। तो डी हो जाएगा इसका आंसर वन टू थ्री। तो साइमन कमीशन तीन फरवरी 1928 को बम्बई पहुंचा। भारत में इसका तीव्र विरोध हुआ। कांग्रेस, हिंदू महासभा, लिबरल फेडरेशन आदि ने इसका तीखे स्वर में विरोध किया। देखिए साइमन कमीशन को लेकर मुस्लिम लीग जो है दो टुकड़ों में विभाजित हो गई थी। इनमें से एक था जिन्ना गुट, जिसके सदस्यों ने साइमन कमीशन का विरोध किया था, और मुस्लिम लीग का दूसरा जो गुट था वो था मोहम्मद शफ़ी के समर्थकों का, ठीक है, मोहम्मद शफ़ी के समर्थकों का, मोहम्मद शफ़ी, जिन्होंने साइमन कमीशन के साथ सहयोगात्मक रवैया अपनाया था, ठीक है। तो मुस्लिम लीग साइमन कमीशन के समय दो गुटों में बट गई, एक जिन्ना का गुट और दूसरा मोहम्मद शफ़ी के समर्थकों का गुट। थोड़ा डीप लेके पूछ लेगा एग्जामिनर कि मोहम्मद अली जिन्ना ने साइमन कमीशन का समर्थन किया, तो गलत है स्टेटमेंट, जबकि दूसरे गुट मोहम्मद शफ़ी के समर्थकों ने किया था। मोहम्मद अली जिन्ना के गुट ने तो विरोध किया था साइमन कमीशन का, जैसे कांग्रेस विरोध कर रही थी, हिंदू महासभा विरोध कर रही थी, लिबरल, ठीक है, फेडरेशन विरोध कर रही थी। तो दस प्रश्न थे ये मॉडर्न हिस्ट्री के, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। इसके बाद जो टेस्ट आएगा इसी के आगे से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। धन्यवाद।